studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अब इसमें कोई डाउट नहीं बचा है कि क्या Citizenship Amendment Act लागू होगा कि नहीं होगा, क्योंकि चार साल पहले यह संसद से पास तो करा दिया गया था लेकिन अभी तक इसको इंप्लीमेंट नहीं किया गया था, सरकार ने नोटिफाई नहीं किया था। लेकिन फाइनली मैं आपको बता दूं, अमित शाह जी का कल एक बहुत बड़ा बयान आया और उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि Lok Sabha चुनाव के पहले यह इंप्लीमेंट हो जाएगा। ये आप देख सकते हो, Citizenship Amendment Act will be implemented before Lok Sabha polls, ये खुद अमित शाह होम मिनिस्टर ने कहा है। तो इसको डिटेल से समझेंगे और साथ ही साथ उन्होंने कुछ यूनिफॉर्म सिविल कोड और कुछ चीजों की मुद्दों की बात की है, वो सारी चीजें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, CAA के बारे में अच्छे से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप हमारे फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी एक सिंगल बैच में कराई जाती है, आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसके अलावा अगर आप इस साल 26 मई को होने वाले प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं, उसको क्रैक करना चाहते हैं तो एस I P plus वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिएगा कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन हाँ उससे पहले एक और चीज मैं आपको बता दूं, आप में से बहुत से लोग कंसर्न्स थे, कल से मेरी जितनी भी वीडियोस आ रही थी आप में से कई लोग कमेंट में पूछ रहे थे कि सर आपकी आवाज़ बदली बदली लग रही है। बिल्कुल, क्या हुआ है कि मेरा जो, अ, अ, जो भी फीवर हुआ था थोड़ा एक दो दिन से और गला काफ़ी ख़राब हो गया था, तो मैं रेस्ट ले भी रहा था, लेकिन क्या हो रहा है ना कि इतने अच्छे अच्छे टॉपिक सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान का इलेक्शन, कई सारी चीज़ें हो जा रही हैं कि मैं खुद मन ही नहीं कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर बैठ के आपके लिए बनाता हूँ वीडियोस और रिकॉर्ड कर लेता हूँ। But I am fine, don't worry and thank you so much. खैर चलो शुरुआत करते हैं। देखिए कल अमित शाह जी ने सैटरडे को क्या हुआ था कि एक समिट था एक टीवी, अ, न्यूज़ चैनल का, आपको पता ही अलग-अलग समिट कराते रहते हैं अलग-अलग जो मीडिया हाउसेज हैं, तो उसमें वो बातचीत कर रहे थे। तब उनसे यहाँ पर Citizenship Amendment Act के बारे में पूछा गया और उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि ये जो एक्ट है this is act of the country और Lok Sabha चुनाव के पहले हम इसको इंप्लीमेंट कर देंगे। देखो इंप्लीमेंट करने का मतलब क्या है कि देखो ये पास तो हो चुका है, इसको पार्लियामेंट से पास कराने की जरूरत नहीं है। और आपको पता ही है कि जो आखिरी सेशन है इस करंट Lok Sabha का वो भी अब एंड हो गया है, अब तो Lok Sabha चुनाव होगा, तो ये ऑलरेडी पास हो गया है और जो प्रेसिडेंट है उन्होंने हस्ताक्षर भी कर दिए थे, रामनाथ कोविंद जी उस समय प्रेसिडेंट थे। लेकिन क्या होता है कि जब तक सरकार उसको नोटिफाई नहीं करती है तब तक ये लागू नहीं होता है। तो अब फाइनली सरकार रूल्स के साथ, क्योंकि अभी इसमें कई सारे रूल्स आने बाकी हैं, तो रूल्स के साथ Lok Sabha चुनाव के पहले इसको फाइनली इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा। और इसके साथ अमित शाह जी ने एक और बड़ी बात जो बोली है वो ये है कि this act is to provide citizenship and not to take anyone's citizenship. मतलब कि यहां पर कई लोगों की जो आशंका है कि ये एक्ट लाने से क्या बहुत सारे लोगों का, स्पेशली यहां पर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, जो मुस्लिम्स हैं, क्या उनकी सिटीजनशिप छीन जाएगी, इसको लेकर कई कंसर्न्स थे। तो यहाँ पर अमित शाह जी ने कहा है कि देखिए ये जो एक्ट है वो सिटीजनशिप दिलाने के लिए है, किसी से सिटीजनशिप लेने के लिए नहीं है। उनका अगर आप एग्जैक्टली बयान देखोगे, ये आप देख सकते हो, citizenship act is an act of the country, it will be notified before the polls, there should be no confusion around it. साथ ही साथ उन्होंने कहा कि minorities in our country, specially our Muslim community, are being provoked, उनको जानबूझ के उकसाया जा रहा है। Citizenship amendment act can not snatch away any one citizenship because there is no provision. यहां पर किसी की सिटीजनशिप नहीं जारी है। Citizenship act is an act to provide citizenship to refugees who are persecuted in Bangladesh and Pakistan. तो जिन लोगों के साथ अत्याचार हो रहा है, जो नॉन मुस्लिम्स हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश में, उनको एक तरह से नागरिकता दिलाने के लिए ये कानून है। खैर अगर हम बात करें इसके बारे में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, तो देखो क्या है ना कि तीन देश आपको याद रखना है। भारत के अगर आप पड़ोसी देश देखोगे, एक तो पाकिस्तान हो गया, दूसरा अफगानिस्तान हो गया और बांग्लादेश हो गया। तो यहां पर जो नॉन मुस्लिम्स रहते हैं, नॉन मुस्लिम कहने का मतलब it's not just Hindus, it's about Jains, Buddhist, Christian, जो भी नॉन नॉन मुस्लिम्स हैं इन देशों के अंदर, इन तीन देशों के अंदर, वहां पर अगर उनके साथ कोई भी अत्याचार हो रहा है और वो अगर भारत आए हैं तो उनको यहां पर नागरिकता दी जाए। और कब तक, क्या अगर वो 2022 में आए हैं तो क्या उनको भी नागरिकता मिल जाएगी? नहीं, ध्यान रखिएगा यहां पर कट ऑफ डेट है, वो है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2014। मतलब अगर उसके पहले अगर वो भारत आए हैं, उनके साथ अत्याचार हुआ है, तो सरकार उनको नागरिकता देगी। तो ये जो एक्ट है मैं आपको बता दूं 2019 में ही पार्लियामेंट से पास करा दिया गया था और जैसा मैंने आपको बताया रामनाथ कोविंद जी उस समय प्रेसिडेंट थे, उन्होंने इसके ऊपर हस्ताक्षर भी साइन कर दिए थे। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही ये आपका सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आ रहा था, इसको लेकर पूरे देश भर में आपने देखा होगा जगह जगह पर यहां पर प्रोटेस्ट हो रहे थे। कई जगह आपने देखा, स्पेशली दिल्ली का शाहीन बाग काफी ज्यादा फेमस हो गया था, गुवाहाटी के अंदर भी यहां पर आपने देखा होगा बड़ी मात्रा में लोग इकट्ठा हो रहे थे, सिविल सोसाइटी वहां पर आ रही थी, कह रही थी कि यहां पर जो एक्ट आ रहा है वो माइनॉरिटीज के खिलाफ है, यहां पर सिर्फ नॉन मुस्लिम्स की बात क्यों कही जा रही है। तो इसको देखते हुए काफी ज्यादा प्रोटेस्ट भड़क गया था। लेकिन आपको याद ही होगा 2019 के बाद फिर 2020 में लगभग 3-4 महीने के बाद जो कोविड का दौर है वो पूरा स्टार्ट हो जाता है। तो जाहिर सी बात है कोविड आने की वजह से आप एक साथ इकट्ठा रह नहीं सकते और धीरे-धीरे ये जो पूरा एक्ट है ये ठंडे बस्ते में चला गया। मतलब कि जो पूरा प्रोटेस्ट चल रहा था वो धीरे-धीरे खत्म हो गया एक तरह से, और लगभग 3-4 साल तक इसकी कोई भी चर्चा नहीं हुई। लेकिन इसी बीच क्या होता है, देखिए यहां पर क्योंकि ये एक्ट अभी नोटिफाई नहीं किया गया था, लेकिन बहुत सारे लोग थे जो भारत आए हुए थे इन तीनों देशों से और वो डिमांड कर रहे थे कि हमें सिटीजनशिप दिया जाए। तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, एक बैकडोर तरीका अपनाया। इसमें उन्होंने क्या किया, देश के कई सारे जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं और साथ ही साथ जो होम सेक्रेटरीज हैं लगभग 9 राज्यों की, ये राज्य के नाम आप देख सकते हो, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, यहां पर क्या है कि इनको हक दे दिया गया डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कि आपके पास अगर कोई भी इस तरह के लोग हैं तो आपके पास पावर है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट, जो सिटीजनशिप एक्ट है 1955 का, उसके तहत आप इनको भारत की नागरिकता दे सकते हैं। तो अभी तक क्या चल रहा था कि इस माध्यम से यहां पर जो नागरिकता है वो यहां पर दी जा रही थी। लेकिन अब देखिए यहां पर क्या होता है कि Lok Sabha चुनाव के जस्ट पहले, अभी जस्ट 2-3 महीने पहले भी आप देखोगे, नवंबर के महीने में यहां पर अमित शाह जी ने ही बयान दिया था और कहा था कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू होगा and no one can stop it. और साथ ही साथ उन्होंने वेस्ट बंगाल चीफ मिनिस्टर जो ममता बनर्जी हैं उनके उनके ऊपर भी अटैक किया था, कहा कि वो अपीजमेंट की पॉलिटिक्स करती हैं, वो इसको इंप्लीमेंट नहीं होने देना चाहती। और साथ ही साथ करप्शन और पॉलिटिकल वायलेंस का भी जो आरोप है वो ममता बनर्जी के ऊपर अमित शाह जी ने लगाया। लेकिन क्या होता है कि उसके बावजूद भी दो, दो महीने तक ऐसा इसके ऊपर कुछ भी नहीं होता है। लेकिन जस्ट पिछले महीने की बात है, यहां पर कई जगह जगह से खबरें आ रही थी कि यहां पर जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है वो बहुत जल्द इसको लागू किया जा सकता है, जो रूल्स वगैरह हैं वो सरकार नोटिफाई कर सकती है। और इसका एक सबसे बड़ा सबूत मिला, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था कि जैसे अब, अब अमित शाह जी तो क्या है, होम मिनिस्टर हैं, लेकिन जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं शांतनु जो है आपका बीजेपी की तरफ से, उनकी तरफ से ये बयान आ गया कि हम 7 दिन के अंदर इसको लागू करेंगे। ऑल्दो वो 7 दिन में लागू तो नहीं हुआ है, लेकिन अगेन आपको समझना है कि ये एक बहुत बड़ा हिंट आ रहा था पिछले कुछ समय से। और दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो ममता बनर्जी भी जो है वेस्ट बंगाल में बीजेपी के ऊपर आरोप लगा रही थी कि यहाँ पर बीजेपी जो है जानबूझकर इसको चुनाव का एक मुद्दा बनाना चाहती है, जबकि जो CAA है ये कोई मुद्दा है भी नहीं। लेकिन इसमें एक और चीज मैं आपको बता दूं, देखिए जब ये पूरा CAA का मुद्दा चल रहा था तो इसमें एक चीज मत भूलेगा, यहां पर एनआरसी की भी बहुत चर्चा हो रही थी, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन। तो एक्चुअली यहां पर ज्यादातर एक्सपर्ट्स का यही कहना था कि सरकार जो CAA ला रही है, चलो इससे तो कोई किसी की नागरिकता नहीं जाएगी, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा कि जो एनआरसी है उससे भारत में जो कुछ माइनॉरिटीज़ हैं उनको उन भारत से बाहर निकालने की कोशिश की जाएगी। मतलब कि यहाँ पर जो, जो भारत के सिटीजन्स नहीं हैं उनको बांग्लादेश, पाकिस्तान भेजने की कोशिश की जाएगी। तो ये आरोप लग रहा था कि CAA अपने आप में एक तरह से कोई बुरा कानून नहीं है, लेकिन CAA अगर एनआरसी से मिल जाता है तो यहाँ पर वो बहुत डेंजरस हो जाता है। ये आरोप है कई सारे एक्सपर्ट्स का। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर CAA को लेकर भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस उठते रहते हैं कि यहाँ पर ये रिलीजन बेस्ड है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये जो डिले हुआ है पिछले 4 साल से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया, इसके कई सारे फैक्टर्स हैं, जिसमें एक सबसे बड़ा है कि इसको सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया गया था और उसमें यह बोला गया था कि देखिए ये जो एक्ट ला रही है सरकार, जो कि ऑलरेडी पास हो गया है, ये एक तरह से डिस्क्रिमिनेटरी है, ये रिलीजन के बेसिस पर है, क्योंकि यहाँ पर सरकार जो है नॉन मुस्लिम्स की सिर्फ बात कर रही है। अगर सरकार को देना ही है तो सभी लोगों को दे, सिर्फ नॉन मुस्लिम्स के लिए क्यों दे रही है? यहाँ पर प्रोसिक्यूशन अगर पड़ोसी देश में मुस्लिम्स का भी हो रहा है तो उनको भी ये देना चाहिए। तो ये आरोप बेसिकली गया था और ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला गया था। ऐसा अभी तक वहां से कुछ फैसला तो नहीं आया, लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ मैं बता दूं कि जो इसके डिले का एक और बहुत बड़ा कारण था वो था आसाम और त्रिपुरा। वहां पर भी बोला जा रहा था कि जो डेमोग्राफिक चेंजेस है इसकी वजह से वो भी यहाँ पर आ सकता है और इसी की वजह से ये आपका इंप्लीमेंट अभी तक नहीं हो पाया था। खैर, अमित शाह जी ने ये जो बयान दिया है, अब इससे तो साफ है कि इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कांग्रेस के ऊपर भी अटैक किया कल और कहा कि देखिए कांग्रेस पार्टी ने भी पहले इसको बोला था कि हम इसको लाएंगे, क्योंकि जब देश आज़ाद हुआ था और भारत और पाकिस्तान बने थे तो कई जो हिंदूज हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, वो पाकिस्तान में उनके साथ अत्याचार हुआ था। तब कांग्रेस पार्टी ने कहा था कि हम इस तरह का कुछ लेकर आएंगे कानून, लेकिन वो अब बैक ट्रैक कर रहे हैं, वो अब इसको नहीं लाना चाहते। तो ये अमित शाह जी का कहना है। खैर, इसके अलावा भी मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, उनसे यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में भी पूछा गया है। तो देखिए उन्होंने इसको लेकर क्या कहा है, क्योंकि अभी आपने देखा होगा उत्तराखंड के अंदर जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है उस राज्य के लिए वो पास हो चुका है। तो मे भी हो सकता है कि शायद वो एक टेम्पलेट बन जाए, क्योंकि देश में पहला ऐसा राज्य है, ऑल्दो गोवा में ऑलरेडी है यूनिफॉर्म सिविल कोड, वो पोर्चुगीज टाइम से चलता आ रहा है, लेकिन इंडिपेंडेंट इंडिया में अभी तक कि, किसी राज्य ने अलग से इसको पास कराकर नहीं किया था। उत्तराखंड में पहली बार हुआ है। तो एक प्रकार से यहां पर अमित शाह जी ये कह रहे हैं कि देखिए यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो वो हर एक देश में होना चाहिए। किसी भी देश के अंदर जो सिविल कोड है वो रिलीजन के बेसिस पर हो ही नहीं सकता, और क्योंकि उत्तराखंड से ये पास हुआ है तो इसको लेकर अब आगे चर्चा होगी, तो मे भी हो सकता है शायद चुनाव के बाद या फिर कुछ और यहाँ पर इसको जो है इंप्लीमेंट कर दिया जाए। और देखिए जाने से पहले यहाँ पर कंक्लूजन ये निकलता है कि देखिए जो Citizenship Amendment Act सरकार ये लेकर आ रही है ना, इसमें यहाँ पर सरकार कुछ रूल्स लेकर आएगी और उसमें यहाँ पर सोर्सेस के माध्यम से बताया गया है। रूल्स ये होगा कि जो जो आपका एप्लीकेशन है उसको सरल कर दिया जाएगा कि मतलब जो भी लोग आए हैं नॉन मुस्लिम्स पड़ोसी देश से, तो वो मोबाइल फ़ोन से ही इसको अप्लाई कर सकते हैं और उनको आसानी से सिटीजनशिप मिल जाएगी। तो आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे जरूर बताइएगा कमेंट्स में। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो the Indian constitution defines citizens as, आपको बताना है कि हमारे संविधान में जो नागरिक है उसको कैसे डिफाइन किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोग इसको लेकर कंफ्यूज होते हैं। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज़ हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।